हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम प्रोनाउंस के टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे कि प्रोनाउंस कितनी तरह के होते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रोनाउन होते क्या हैं। जैसे कि आ, किसी सेंटेंस में जब हमें नाउन को बार बार रिपीट करना पड़ता है, जैसे यहाँ पर Jack goes for a morning walk with Jack's father, Jack take exercise with Jack's father, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जैक वर्ड बार बार रिपीट हो रहा है। तो इस सेंटेंस को हमें पढ़ने में भी ऑड लगता है और लिखने में भी। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इनकी जगह पर कुछ अलग से वर्ड यूज़ करते हैं नाउन की जगह पर, जिसको हम प्रोनाउन बोलते हैं। जैसे Jack goes for a morning walk with his father, तो यहाँ पर हमने जैक्स फादर की जगह his father लिखा, and he takes exercise with him. तो इस तरह से ये जो his, he, him है, इनको हम प्रोनाउन बोलते हैं। जैसे कि अब हम और सेंटेंस में भी पहचानते हैं, जैसे Kavita is my friend, Kavita is intelligent, तो हम बार बार कविता नाउन यूज़ करेंगे तो वो ऑड लगता है, इसलिए हम दूसरी जगह लिखेंगे शी, इसकी जगह हम she pronoun use करेंगे। शी जो है गर्ल के लिए हम यूज़ करते हैं और ही जो है वो हम बॉय के लिए। अब नेक्स्ट सेंटेंस में Rahul plays cricket, he is a bowler. Johnny is a good boy, he helps Johnny his mother. इस तरह से हम सेंटेंस में प्रोनाउन को यूज़ करते हैं। तो बच्चों अब हम प्रोनाउंस के Kinds के बारे में समझेंगे। प्रोनाउंस कितनी तरह के होते हैं। तो सबसे पहले पर्सनल प्रोनाउन होते हैं। जो वर्ड पर्सनल प्रोनाउन कौन से होते हैं, किसी भी पर्सन के लिए, एनिमल के लिए, चीज़ के लिए, जगह के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो person, first person, second person, third person, तीन तरह के पर्सन होते हैं। फर्स्ट पर्सन होता है जो व्यक्ति बोल रहा होता है, जो डूअर बोलने वाला जो है उसको हम फर्स्ट पर्सन बोलते हैं। जैसे आई, मी, वी, जैसे मैं आपसे बात कर रही हूँ तो मैं फर्स्ट पर्सन हूँ। सेकंड पर्सन होता है जिससे बात की जा रही है, जैसे आपसे मैं बात कर रही हूँ तो you are the second person, तो you and yours ये जो है सेकंड पर्सन वर्ड है। थर्ड पर्सन होते हैं जब हम आपसे किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात करते हैं जो वहाँ पर उपस्थित नहीं है, तो उसको हम थर्ड पर्सन बोलते हैं। जैसे he, she, it, them, they, ये जो वर्ड्स होते हैं ये थर्ड पर्सन होते हैं। तो पर्सनल प्रोनाउन जो होते हैं वो सिंगुलर, प्लूरल और मेल फीमेल होते हैं। फर्स्ट पर्सन में सिंगुलर प्रोनाउन वर्ड हम आई, माइन, मी यूज़ करते हैं। सेकंड पर्सन में you use किया जाता है और थर्ड पर्सन में he, him, she, her use किया जाता है। ही और हिम मेल के लिए, शी और हर फीमेल के लिए और it neuter के लिए। और इसी तरह से प्लूरल में फर्स्ट पर्सन में वी, अस, अवर और सेकंड में you and yours और थर्ड पर्सन में दे, देयर्स और देम। तो ये मेल और फीमेल दोनों के लिए यूज़ किया जाता है और थर्ड पर्सन में कॉमन और न्यूटर जेंडर के लिए भी। तो इस तरह से इसकी हम यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल से देखते हैं। फिल इन द ब्लैंक्स करना है यहाँ पर सुटेबल पर्सनल प्रोनाउन करके। Gopal has lost his goat and could not find. Gopal ने अपनी बकरी खो दी और उसको नहीं मिल पाई, तो and he could not find him.
He provided me a loan dash gave him interest. He provided me a loan and which he provided me a loan dash gave him interest, which gave him interest. तो इस तरह से हम पर्सनल प्रोनाउन यूज़ करते हैं। तो इस तरह से अब हम नेक्स्ट प्रोनाउन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है पजेसिव प्रोनाउन। पजेसिव प्रोनाउन वो प्रोनाउन होता है जो किसी चीज़ के पजेशन के बारे में बताता है कि कौन सी चीज़ किसकी है। जैसे that car is hers, वो कार उसकी है, तो यहाँ पर हर्स जो है वो पजेसिव प्रोनाउन है। This computer is yours, तो इसमें योर्स जो है वो पजेसिव प्रोनाउन है। तो बच्चों पजेसिव प्रोनाउन और पजेसिव एडजेक्टिव दोनों के बीच में अंतर होता है। पजेसिव एडजेक्टिव होता है जो कि किसी नाउन या से पहले यूज़ किया जाता है। जैसे that is my file, तो माई जो है वो नाउन फाइल से पहले यूज़ किया गया है, ये पजेसिव एडजेक्टिव हो गया। और प्रोनाउन होता है जो प्रोनाउन की जगह पर यूज़ किया जाता है, जैसे that file is mine, mine word से पता चल रहा है कि फाइल किसकी है। तो इस तरह से पजेसिव प्रोनाउन और पजेसिव एडजेक्टिव होते हैं। तो अब हम पजेसिव प्रोनाउन की कुछ फॉर्म्स होती हैं, जैसे सिंगुलर और प्लूरल। तो पजेसिव एडजेक्टिव, पजेसिव प्रोनाउन, जैसे फर्स्ट पर्सन में माई पजेसिव एडजेक्टिव है और माइन प्रोनाउन है पजेसिव प्रोनाउन। सेकंड पर्सन में योर ही होता है, थर्ड पर्सन में हीज होता है। और पजेसिव एडजेक्टिव फर्स्ट पर्सन के साथ प्लूरल अगर हमारा नाउन है तो अवर और प्रोनाउन अवर्स, इस तरह से ये वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं। तो अब हम इसको कुछ एग्जाम एक्सरसाइज से समझते हैं। यहाँ पर हमें राइट पजेसिव प्रोनाउन लिखना है। You have forgotten to bring your clothes, you can use mine. आप अपने कपड़े भूल गए तो मेरे यूज़ कर सकते हो यदि तुम चाहो। We have had our dinner, have they had their, क्या उन्होंने अपना किया। तो इस तरह से हम ये पजेसिव प्रोनाउन यूज़ करते हैं। इसके बाद बच्चों थर्ड प्रोनाउन होता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, जो हमें आ, किसी जिसका जो एक्शन होता है, सब्जेक्ट का एक्शन जो होता है वापस उसी पर ही आ, जाता है। जैसे कि you injured yourself, yourself से पता चल रहा है तुमने खुद को इंजर्ड किया। She solve the matter herself, तो उसने अपने आप, तो शी के साथ हम हर सेल्फ यूज़ करते हैं, दे के साथ हम themselves reflexive pronoun use करते हैं। तो यहाँ पर एक टेबल है जिसमें कि कुछ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लिखे गए हैं। जैसे आई के साथ हम my self, we के साथ our self, you के साथ your self, ही के लिए हिम सेल्फ, she के लिए हर सेल्फ, it के लिए it self और दे के लिए देम सेल्फ यूज़ करते हैं।
इसके बाद बच्चों नेक्स्ट है इम्फेटिक प्रोनाउन। इम्फेटिक प्रोनाउन क्या होते हैं? जो कि सब्जेक्ट के जस्ट बाद यूज़ किए जाते हैं उसको एम्फेसाइज करने के लिए, उसको बढ़ावा देने के लिए। जैसे she herself open the door, तो हर सेल्फ जो है वो शी के बाद यूज़ हुआ है, तो ये यहाँ पर इसको एम्फेसाइज कर रहा है, इसको बढ़ा रहा है। तो उसने अपने आप से दरवाज़ा खोला। You yourself completed work, तुमने खुद से काम कंप्लीट किया। तो इस तरह से इनको हम एम्फेटिक प्रोनाउन बोलते हैं। I myself did it, I के साथ हम हमेशा my self use करते हैं reflexive pronoun. The guests themselves, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? Themselves went to the market. तो इस तरह से हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज़ करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट होता है इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। जिस वर्ड से हम प्रोनाउन से क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे which is your bike, तो विच जो वर्ड है, whose is that, which, whose, what, whom, ये सब जो है इंटेरोगेटिव प्रोनाउन होते हैं। जब हम क्वेश्चन पूछते हैं सेंटेंस में तो हमें जिस प्रोनाउन वर्ड से आंसर मिलता है उसको हम इंटेरोगेटिव प्रोनाउन बोलते हैं। इसके बाद इंटेरोगेटिव प्रोनाउन और इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव में अंतर होता है। जैसे what is your address, तो यहाँ पर व्हाट जो है इंटेरोगेटिव प्रोनाउन के जैसे यूज हुआ है। और अगर हम बोले what colour you like, तो यहाँ पर ये इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव के जैसे यूज हुआ है। तो इस तरह से इंटेरोगेटिव प्रोनाउन में प्रोनाउन के बाद कोई आ, नहीं होता है, कोई एडजेक्टिव नहीं होगा, और इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव में एडजेक्टिव क्वेश्चन वर्ड के बाद एडजेक्टिव होगा। तो इस तरह से हम इनको पहचान सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर आ, कुछ इंटेरोगेटिव प्रोनाउन लिखते हैं, जैसे dash did he solve the sums, why या व्हेन हम लिख सकते हैं, when, when did he solve the sums, उसने सॉल्व कम सॉल्व किए। Dash gloves are in your bag, तो हुज ग्लोव्स, किसके ग्लोव्स आपके बैग में हैं। इस तरह से हम एडजेक्टिव्स यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है रिलेटिव प्रोनाउन। रिलेटिव प्रोनाउन में बच्चों नाउन या प्रोनाउन को किसी पहले से जो लिखा हुआ है उसके साथ रिलेट करते हैं दो सेंटेंस को। जैसे I taught Ravi, he stood first in class, तो I taught Ravi, I taught Ravi who stood first in class. तो हु जो है यहाँ पर रिलेट कर रहा है दो चीज़ों को, दो नाउन या प्रोनाउन को, तो इसलिए इसको हम रिलेटिव प्रोनाउन बोलते हैं। I have a friend whose father is a doctor, I have a I have found the pen which had lost. तो इस तरह से इन सेंटेंस को हम रिलेटिव प्रोनाउन के साथ जोड़ सकते हैं। Who is used for person, who जो है हमेशा पर्सन के लिए यूज़ किया जाता है बच्चों, और विच जो होता है वो नॉन लिविंग चीज़ों के लिए, हुम भी पर्सन को आ, बोलने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे अब हम यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस करते हैं इसके।
The man dash met you yesterday was a robber. The man who met you yesterday, जो तुम्हें कल मिला वो एक डाकू है। Do you know the boy who lost her uncle? Give me the vegetables which are on the table. इस तरह से हम इन प्रोनाउंस को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट होता है इंडेफिनिट प्रोनाउन। इंडेफिनिट प्रोनाउन में क्या होता है, जिन चीज़ों का या पर्सन की क्वांटिटी फिक्स नहीं होती है, नंबर्स फिक्स नहीं होते हैं, समबडी, एनीबडी, नोबडी, उसको हम इंडेफिनिट प्रोनाउन बोलते हैं। जैसे many of these, many, all, few, none, ये सब जो वर्ड्स होते हैं ये इंडेफिनिट प्रोनाउंस होते हैं। जैसे has stolen our car, someone, someone has stolen our car, या dash are rich in our village, तो हम क्या वर्ड यूज़ कर सकते हैं, all, all are rich in our village. तो इस तरह से जो वर्ड्स होते हैं जिससे हमें किसी फिक्स चीज़ का नहीं पता चलता, इनडेफिनिट प्रोनाउन बोलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट होते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन, जो कि चीज़ों को एक ही समय में कितनी चीज़ें ली गई हैं उसके बताते हैं, एक समय में हमने कितना चीज़ लिया, डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। तो each of them is married, तो हर एक ईच वर्ड से हमें पता चल रहा है कि एक बार में एक चीज़ ली गई, तो इस तरह से एक एक करके लिया गया, उसको हम डिस्ट्रीब्यूटिव बोलते हैं। Either of the roads lead to Delhi, मतलब कोई एक सड़क जो है वो दिल्ली जाती है। तो अब हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन और डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव में अंतर समझते हैं। नीदर लेबर्स मतलब कोई भी लेबर प्रेजेंट थी। Each girl gets a doll, तो ये जो है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन और डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव हो गए। ईच गर्ल जो है वो डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव हो गया और नीदर गर्ल जो है वो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन लिखना है, dash of the buses will take you to Dehradun, either of the buses, either of the buses will take you to Dehradun. Second sentence में dash of these players will get the rewards, each of these players. इस तरह से हम इन सेंटेंस को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट होता है बच्चों डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। तो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन क्या होते हैं, जो किसी पर्टिकुलर चीज़ की तरफ इशारा करते हैं, जैसे this thing, that thing, those, these. तो दीज और दोज जो हैं वो प्लूरल के लिए यूज़ किए जाते हैं और दिस और that singular चीज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो this is my mobile, these are her dolls, तो this single, these plural जो पास की चीज़ें होती हैं, और दैट दूर की एक चीज़ के लिए और दोज दूर की बहुत सारी चीज़ों के लिए। तो इस तरह से ये प्रोनाउन होते हैं। अब हम इसकी कुछ एक्सरसाइज करते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन की। These vegetables are fresher than those. The atmosphere of Shimla is better than, uh, the atmosphere of Shimla is better than that of Dehradun. इस तरह से हम इन सेंटेंस को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर कुछ सुटेबल प्रोनाउन लिखने हैं। These cars are for you, these cars are yours, या these cars are for you and these cars are mine. These are our bottles, these bottles are. अच्छा, इसी सेंटेंस को हमें दूसरे तरीके से लिखना है। These cars are of for you, these cars are yours. These are our bottles, these are ours. These are his flags, these flags are his. इस तरह से हम इन सेंटेंस को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद combine this sentence with relative. I met a boy who was a singer, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? Who was a singer. Here are the marbles dash, I bought them from that which. हम यहाँ पर क्या रिलेटिव प्रोनाउन यूज़ करेंगे? विच। तो इस तरह से हम इन सेंटेंस को कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये था बच्चों प्रोनाउंस के बारे में एक डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन कि प्रोनाउंस क्या होते हैं, कितनी Kinds के होते हैं और किस तरह से उनको सेंटेंस में यूज़ किया जाता है। तो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.